हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए, आज हम देखेंगे कि हमारे स्वेटर को हम कैसे साफ़ करें। ये देखिए किस तरीके से ये बूर आ गया है और इससे ये पहना हुआ अच्छा नहीं लगता। तो इसको बहुत ही आसान तरीके से उतारा जा सकता है। हमें सिर्फ क्या चाहिए होता है, एक रेज़र, कोई भी सिंपल वाला या ये वाला कोई भी ले सकते हैं हम, और इससे ये साफ़ करना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि हम उसे कैसे साफ़ करेंगे। तो ये देखिए हमने स्वेटर को इस तरह से बिछा लिया है। तो हम आज इसका बूर साफ़ करेंगे। तो ये देखिए हमारे को ये बूर दिखाई दे रहा है। ज़्यादातर बूर हमारा ऐसी जगहों पर ही आ जाता है। तो हमने इसके लिए ये रेज़र लिया है। ये देखिए हम कोई भी रेज़र ले सकते हैं। ये ये देखिए अब हमने क्या करना है, इसको इस तरीके से रख के ये इस तरीके से, ये देखिए हम जैसे ही मारना शुरू करेंगे, ये देखिए बूर फटाफट से इस पे से जो हमारा ये रुआ है, हम इसको बूर भी कह देते हैं, ये देखिए कैसे जल्दी जल्दी ये इस पे से हटना शुरू हो जाएगा और जो हमारा स्वेटर है बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा दोबारा से, क्योंकि हमने देखा है आजकल नए स्वेटरों पर ही बूर आ जाता है। तो इसलिए हम इस तरीके से अपने स्वेटरों को साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए बस जहाँ जहाँ भी हमें बूर दिखाई देता है हम इसको मारते जाएंगे। ये देखिए और ये कितनी जल्दी जल्दी, ये देखिए कैसे उतर रहा है फटाफट, और हमारा स्वेटर जो है वो बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा। ये देखिए हम इस बूर को यहाँ से उठा देंगे ताकि ये बार बार बीच में ना अड़े। ये देखिए इस तरीके से हम इसको भी झाड़ लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये बूर कैसे फटाफट से साफ़ हो रहा है और हमारा स्वेटर बिल्कुल नए जैसा बनने वाला है। ये देखिए हम इसको आगे करते जा रहे हैं। हम बूर को फिर से उठा देंगे। ये देखिए ये जो हमारा बूर है इसको हम एक साइड पर कर देंगे और ब्रश को फिर से झाड़ लेंगे। ये देखिए अगर जो हम रेज़र को अपने नहीं झाड़ेंगे तो बूर उसके अंदर भी फंस जाता है और फिर उसको उतरने में देर लगती है बूर को। तो हम बीच बीच में इसको झाड़ते जाएंगे इस तरीके से, और जो सा ये उतरता जाएगा उसको इस तरीके से उठाते जाएंगे।
इससे हमारा स्वेटर कमज़ोर नहीं होगा, स्वेटर को हमारे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि हमारा स्वेटर जो है बिल्कुल नए जैसा बन जाएगा, जैसे आज ही बाज़ार से ख़रीद कर लाए हों। ज़रूर है। अब हम दूसरी साइड, ये देखिए दूसरी साइड पर हमारे ज़्यादा बूर नहीं है। ये देखिए हम इसको ऊपर से मारना शुरू करेंगे। ये देखिए इसमें हमारे नीचे नीचे बाजू पर ज़्यादा बूर है। ये देखिए नीचे नीचे, तो हम इसको नीचे नीचे से अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे। ये देखिए कितना बूर है इसमें नीचे नीचे। आप करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ सच में ये साफ़ हो रहा है। बस पूरे स्वेटर पर जहाँ पर भी बूर हो हमने इसी तरीक़ों को अपनाना है और अपनी चीज़ों को नए जैसा बना लेना है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी और वीडियो भी देख सकें। ये देखिए इस तरीके से हम इसको करते जा रहे हैं। ये देखिए अगर जो कहीं ज़रा बोता रह गया हम उस पर और भी ब्रश मार लेंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स।